Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, INCOME TAX डिपार्टमेंट की तरफ से पिछले एक दिनों के अंदर SMS जो है वो काफ़ी सारे लोगों को भेजा गया है, जिसमें ये बताया गया है कि INCOME TAX डिपार्टमेंट ने आपके अगेंस्ट कुछ इंफॉर्मेशन रिसीव करी है, जिसमें आपने SIGNIFICANT, जी हाँ फ्रेंड्स, SIGNIFICANT फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस जो है वो ड्यूरिंग द ईयर 22-23 जो है, यानी कि जो साल अब एंड होने वाला है उसमें करी हैं, और उन ट्रांजैक्शंस को ध्यान में रखते हुए अब आपको अपनी टैक्स लाइबिलिटी जो डिटरमाइन करके एडवांस टैक्स का जो हिस्सा है वो जमा करना है। तो इसके बाद काफ़ी सारी लोगों की ये क्वेरीज आ रही हैं कि ये SMS का मतलब क्या है, क्या हमने कोई गलत TRANSACTION कर लिया है जो INCOME TAX डिपार्टमेंट ने रिपोर्ट में लिख दी है या स्कैन करके, अब क्या हमारे ऊपर कोई कार्रवाई होने वाली है। तो जुड़े रहिएगा इस वीडियो के एंड तक, ताकि आपको भी INCOME TAX डिपार्टमेंट ने जो SIGNIFICANT फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की बात करी है वो कैसे समझ आएगा, कहाँ देखना है, वो सारी चीजें आज आपको क्लियर हो जाएँगी। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना INCOME TAX पोर्टल जो है वो लॉगिन कर लेना है। जब आप अपना INCOME TAX पोर्टल लॉगिन करेंगे तो उसके अंदर आपको कहाँ जाना है, उसके अंदर आपको जाना है पेंडिंग एक्शंस में। जब आप जाएँगे तो आपको कंप्लायंस पोर्टल दिखेगा, इसमें ई कैंपेन असेसमेंट ईयर 21-22 ऑनवर्ड्स जो है ना, इस पे क्लिक करना है और आ जाना है ais portal के अंदर। जब आप इस ais portal के अंदर आ जाएँगे तो आपको कुछ इस तरीके का विंडो जो है ओपन दिखाई देगा और यहाँ आपको टैक्स पेयर इंफॉर्मेशन समरी और इसके साथ साथ AIS का डेटा जो है रिफ्लेक्ट होगा। जो SIGNIFICANT ट्रांजैक्शंस की बात हो रही है वो SIGNIFICANT ट्रांजैक्शंस बेसिकली इन ट्रांजैक्शंस की बात करता है जो आपने जीएसटी के टर्नओवर में दिखा रखा है थ्री बी के अंदर, या तो आपके सप्लायर ने अपनी जीएसटीआर 1 में जो आपको as an invoice details upload करके दी होंगी वो आपके जीएसटी परचेज में काउंट कर रहा है। उसके बाद वो एक्सपेंसेस जिसके अंदर टीडीएस काटा गया है वो एक्सपेंसेस आपको बिजनेस एक्सपेंस हेड में दिखाए जाएँगे। तो कुछ इस तरीके से आपका जो SIGNIFICANT ट्रांजैक्शंस है वो यहाँ पर रिपोर्ट करके INCOME TAX का पोर्टल जो है आपको अवेलेबल कराएगा। यहाँ आप देखेंगे मैंने टैक्स इंफॉर्मेशन समरी में आपको दिखा दिया किस किस हेड में आपके पास डेटा आएगा। अब यहाँ जब इसकी डिटेल्स आप चेक करेंगे तो यहाँ टीडीएस टीसीएस इंफॉर्मेशन के टेबल में आप देख पा रहे हैं बिजनेस एक्सपेंस। जी हाँ फ्रेंड्स, जो आपने बिजनेस एक्सपेंस किया है उसके ऊपर टी टीसीएस कलेक्शन हुआ है 206 सीआर में।
तो यहाँ किस सेक्शन के अंदर क्या है इसमें बातें, purchase of any goods except goods on which TCS applicable. Simple समझिएगा कि आपने यहाँ पर जो एंट्री दिखाई है या आपके पास इस पर्टिकुलर कॉलम में जो एंट्री आ रही है उसमें आपके सप्लायर ने जिससे आपने माल खरीदा है वो 206C के अंदर आपका टीसीएस कलेक्ट करके एक डिपार्टमेंट को जमा कर चुका है। तो अब आप इस परचेज को छुपा नहीं पाएंगे। यहां पर आप देख पा रहे हैं डिटेल्ड वाइज आपके किस किस डेट में एंट्री करी गई है वो सारा हिस्ट्री जो है वो यहां पर अपलोडेड है। तो अकॉर्डिंग टू दिस डेटा आपको एस्टिमेशन लगाना है कि आपका क्या टैक्स लाइबिलिटी जो है वो बन के आएगा। तो यहां पर पहला इंफॉर्मेशन तो ये है कि आपने जो परचेजेस करी है बिजनेस से रिलेटेड, तो आपका टीसीएस कलेक्ट हो चुका, डिपार्टमेंट के पास डेटा अवेलेबल है। तो ये बिजनेस एक्सपेंस के हेड में यहां शो हो रहा है। दूसरे टैब में आप जाएंगे तो एसएफटी इंफॉर्मेशन आपको अवेलेबल करवाया जा रहा है, इसमें आपके लिए कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। अगर आप देखेंगे अदर इंफॉर्मेशन में, तो अदर इंफॉर्मेशन के अंदर आप देखिए ध्यान से जीएसटी का टर्नओवर। जी हाँ फ्रेंड्स, जीएसटी के जो टर्नओवर हैं जो आपने अपनी जीएसटीआर थ्री बी के अंदर रिपोर्ट किया है वो अब आपके INCOME TAX PORTAL के एआईएस डेटा में ऑटो पॉपुलेट होगा। और इस तरीके से आपका GST registration number, return period, किस रिटर्न में आपने कितना टोटल टर्नओवर डाला है, कितना टैक्सेबल टर्नओवर डाला है, वो सारा ब्रेकअप आपको यहां पर दिखा दिया जाएगा। अगर आपको कुछ इसमें एरर लगता है तो आप इसका फीडबैक सबमिट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर ऑप्शन में जा करके। इस पर्टिकुलर टेबल का जो हमारा जीएसटी टर्नओवर है इसका टोटल अमाउंट आपको यहां पर शो हो रहा है। इस टर्नओवर के बेसिस पे आप एक एस्टिमेशन कर सकते हैं अपने प्रॉफिट्स का। इसी तरीके से जीएसटी के जो परचेजेज हैं, purchases reported under GSTR one of seller, ये तो हो गया थ्री बी का जो आपने सेल किया। अब आपकी परचेज कैसे लेंगे? आपकी परचेज के लिए आपके सप्लायर ने जो आपके पैन नंबर पे जनरेटेड जीएसटी रजिस्ट्रेशन पे जीएसटीआर वन अपलोड किया होगा वो डेटा आपका पूरा का पूरा, यानी कि जीएसटीआर टू ए का डेटा जो है वो आपको INCOME TAX PORTAL पे नजर आ जाएगा। और यहां से आप चेक कर सकते हैं कि जितने भी परचेजेस आपने कर रखे हैं वो सारे के सारे परचेजेस जो हैं वो INCOME TAX PORTAL की वेबसाइट पे अवेलेबल है या नहीं।
तो इस तरीके के इंफॉर्मेशन जो है अब INCOME TAX डिपार्टमेंट के पास आपके GST PORTAL से ऑलरेडी अवेलेबल है, तो आप इन चीज़ों को इग्नोर जो है वो नहीं कर सकते। अगर आप जीएसटी की रिटर्न भरने में या जीएसटी के पूरे फुल कोर्स को सीखने में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारा जीएसटी का practical full GST course join कर सकते हैं। एवरी सैटरडे एंड संडे ये क्लासेस होती हैं। अगर आप कोई क्लास मिस भी कर जाते हैं तो आप उसका रिकॉर्डिंग देख करके अपने आप को अपडेट कर पाएंगे। तो क्लास ज्वाइन करने के लिए जो नंबर्स आपको स्क्रीन पे दिए गए हैं, इन नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप क्लासेस की फर्दर डिटेल्स जो है वो ले सकते हैं। तो जो ये SMS आ रहा है सिग्निफिकेंट फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, वो बेसिकली यही कह रहा है कि आप अपना AIS TIS check कीजिए, उसमें जो ट्रांजैक्शंस रिपोर्ट किए गए हैं उसको कंसिडर करते हुए अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स के साथ मैच करते हुए आप अपनी एडवांस टैक्स की लाइबिलिटी जो है वो 15 मार्च तक जमा कर दीजिए या एट द मोस्ट 31 मार्च 2023 तक जमा कर दीजिएगा, ताकि आपकी इंटरेस्ट लाइबिलिटी जो है वो कम से कम बने। तो यहाँ पर कोई घबराने वाली बात नहीं है, यहाँ पर सिंपल एक इंफॉर्मेटिव मैसेज जो है ये दिया गया है। हालांकि जो भेजने का तरीका है डिपार्टमेंट का, ये बड़ा खतरनाक तरीका है कि सिग्निफिकेंट फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस मिल गए हैं, इसको पढ़ते ही टैक्स पेयर्स जो है थोड़ा सा घबरा जा रहे हैं। तो आशा करते हैं आपको ये पॉइंट अब क्लियर हो गया होगा, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपने हमारी मंथली टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो इन नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन भी करा सकते हैं। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं आपको ये पॉइंट अब किसी प्रकार से कोई परेशानी जो है वो नहीं देगा। और आपने अगर अब तक हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसे जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उसके अंदर आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो हैं वो प्रोवाइड करी जा रही हैं। GST PLATFORM अपडेट्स के नाम से आपको हमारा Telegram चैनल अवेलेबल करवा दिया गया है। Thank you and have a nice day.